तो पंजाब में क्या हो रहा है? वहां भी एक तरीके का ससोपंज बचा हुआ, संशय बना हुआ है। अभी आपको क्या लगता है, आज जब पोलिंग हुई, जिस तरीके की पोलिंग परसेंटेज हुई, मुझे लगता है पोलिंग परसेंटेज भी पिछली बार की तुलना में कमी हुई अभी तक। तो क्या आपको लगता है आम आदमी पार्टी सरकार बनाने जा रही है? क्या आपको लगता है कांग्रेस पार्टी आगे निकलने जा रही है? क्या अकाली दल और दूसरी पार्टियां कुछ खुराफात कर रही हैं, कुछ करिश्मा करने वाली है वहां पे? क्या लग रहा है आपको?
आशुतोष जी, सबसे पहले तो मैं लुधियाना से आपके साथ जुड़ा हूं, पटियाला से नहीं, जैसे आप।
माफ करिएगा, माफ करिएगा, मैं लुधियाना <laughs>
एनीवेज, नहीं नहीं नहीं, ये इतनी इतनी गंभीर बात नहीं है, ठीक है जी। तो फिर भी मैंने कहा जानकारी के लिए। दूसरी बात यह है कि इस बार संशय वाली सिचुएशन तो बनी हुई है, आज भी बरकरार है, और जो वोट परसेंटेज अभी तक सामने आया है पाँच पाँच साढ़े पाँच बजे के करीब तिरसठ परसेंट जो है, ये बहुत ज्यादा कम दिखाई दे रहा है अगर हम मुकाबला करें 2012 और 2017 के परसेंटेज का। 2012 में अठहत्तर परसेंट से ऊपर था, अठहत्तर पॉइंट पाँच, और 2017 में ये सतहत्तर, सेवेंटी सेवन परसेंट था। तो अगर हम मान भी लें कि पाँच साढ़े पाँच बजे के बाद की जो है परसेंटेज अगर काउंट करें तो मुझे नहीं लगता है कि ये बहुत सत्तर वाला आंकड़ा भी जो है उसको टच करे।
छुपाएगा।
हाँ, लेकिन इस बार जो पिछले इलेक्शंस हैं उनमें एक बड़ा नुमाया जो अंतर है वो ये है कि 2000 में तो ये बाइपो, 2012 में तो बाइपोलर था, 2017 में ये त्रिकोणिया हो गया आम आदमी पार्टी। लेकिन आम आदमी पार्टी को वही डिसएडवांटेजेस थे जो एक डेब्यू करने वाली पार्टी को आ, होते हैं, और उसमें उन्होंने बहुत सी गलतियां करी। नंबर ऑफ सीट्स भी कम आए आ, और उनका वोट शेयर भी उतना, लेकिन जितना भी था वो बहुत क्रेडिटेबल था, क्योंकि पहली बार वो लड़ रहे थे और उन्होंने जो मेन इनकम्बेंट पार्टी थी शिरोमणि अकाली दल, जिसका एक इतिहास है पंजाब में, उसको उन्होंने तीसरे उस पर धकेल दिया। अब इस बार मुझे ऐसा लग रहा है कि जो फाइव कॉर्नर्ड कॉन्टेस्ट है इस बार, उसमें जो ओवरऑल परसेंटेज है, उस ओवरऑल परसेंटेज के होते हुए भी ये हम आ, मैं आम आदमी पार्टी को के लिए ये बोल सकता हूं कि वो सरकार बनाने की स्थिति में है या बिल्कुल बॉर्डर लाइन केस है। उसकी वजह यह है कि जब 2012 में 78 परसेंट था, उस वक्त अकाली दल ने रिपीट किया था और अकाली दल के छप्पन सीट्स पे वो थे और 15 पे बीजेपी था, टोटल इकहत्तर सीट्स। अठहत्तर परसेंट वोट शेयर के साथ वो इकहत्तर सीट लेके जा रहे हैं और 2017 में वो सतहत्तर परसेंट जो टोटल है उसमें से कांग्रेस जीत रही है और सतहत्तर सीट लेके जा रही है। परसेंटेज ओवरऑल कम होने के बावजूद बावजूद भी एक परसेंट उसका जो नंबर ऑफ सीट्स है वो छह ज्यादा बढ़ रही है उससे। तो उस लिहाज से अगर, क्योंकि यहाँ पे हमें 59 चाहिए एमएलए सरकार बनाने के लिए, तो मेरा यह मानना है कि अगर परसेंटेज कम भी रहती है तब भी ऐसी एक स्थिति आ सकती है कि जो 59 सीट्स हैं सरकार बनाने के लिए उसको छुआ जा सकता है। उसके लिए आम आदमी पार्टी को फ्रॉम ऑल इंडिकेशंस ये माना जा रहा है कि वो कर सकते हैं, ठीक है जी, और वो लार्जेस्ट पार्टी वाला भी हो सकता है उनका, ठीक है, और इस सब कुछ के
आपने आपने बहुत क्लियरली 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 इंडिकेट कर दिया कि दरअसल आम आदमी पार्टी नंबर वन पार्टी इस वक्त है पंजाब के अंदर और वो सरकार भी बना सकती है। अजय शुक्ला जी, आप चंडीगढ़ में बैठे हुए, नजदीक भी रह सकती है।
और नजदीक भी रह सकती।
आप चंडीगढ़ में बैठे हुए हैं, आप भी पंजाब पे बहुत तगड़ी नजर रखे हुए हैं। आप राजू जी की बात से सहमत नजर आते हैं? अपने को अनम्यूट करना पड़ेगा आपको।
मैं इसको 2014 से देखता हूं, जब पहली बार आम आदमी पार्टी लड़ी, उस समय की स्थिति देखिए, फिर 2000 जो 17 का चुनाव लड़े उसको आप देखिए। सबसे बड़ी चीज जो देखने को मिलती है वो कि अकाली दल का वोट, जो एक वोट है सर्टेन, वो इंटैक्ट रहता है, जैसे उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी का एक आध परसेंट दो परसेंट का फर्क हो सकता है, उससे ज्यादा नहीं। इसके बाद में आप देखिए कांग्रेस के वोट को देखिए, 2012 में कांग्रेस 41 परसेंट के करीब पाती है और उसकी 46 सीटें आती हैं, और उसके बाद में 2017 में वो 38 पॉइंट समथिंग परसेंट पाती है और उसकी 77 सीट्स आती है। ठीक है, अब आप आप इसको यूं यूं देखिए। अब इसके बाद आप देखिए अकाली दल कमोबेश वही है। इसके बाद आप आ जाइए, चूंकि दूसरा एक प्लेयर आया था जो 23 पॉइंट समथिंग परसेंट वोट लेके आता है और वो 20 सीटें लेके जाता है। 25 वाले के पास में कम होती है, उसके पास ज्यादा होती है। तो ये स्थिति है टोटल मिला करके। अब अभी एक छोटा सा उदाहरण इसके साथ, चूंकि समीचीन है इसलिए मैं बता रहा हूं कि चंडीगढ़ में नगर निगम का चुनाव हुआ और उस चुनाव में कांग्रेस पार्टी सबसे ज्यादा वोट पाई और वो थर्ड नंबर की पार्टी थी सीट वाइज, और वहीं भारतीय जनता पार्टी सेकेंड नंबर की पार्टी थी, सेकेंड नंबर के वोट पाई, और आम आदमी पार्टी सबसे कम वोट पाई और उसके सबसे ज्यादा सीट्स थी।
तो आप ये ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि पंजाब में इस समय जो स्थिति सिचुएशन है वो ये है कि वोटिंग परसेंटेज 9% के करीब कम हुआ है। तो 9% कम हुआ है, कल तक आते आते दो, दो तीन परसेंट का मान लीजिए 2% से ज्यादा तो बढ़ता नहीं है, तो कमोबेश वो स्थिति भी हो जाएगी, तब भी कम है।
जी।
आज तक का इतिहास रहा है, जब जब वोट कम हुआ है तब तक कांग्रेस के लिए वो बहुत मुफीद रहा है, जो वोट परसेंटेज जब भी कम हुआ है नंबर
आप कहना चाहते हैं कि कांग्रेस को एज मिल सकती है अभी?
बिल्कुल मिल सकती है। मैं मैं मान के चलता हूं कि आ, आ, कांग्रेस जो है 50 के इर्द गिर्द सीटों के आसपास मुझे नजर आती है।
ठीक है,
तो जी
ये ये अजय जी की बात कम से कम एक चीज ये अच्छी कि he puts his neck out. ठीक है, मेरी गर्दन अब बाहर निकल गई है, अगर कटे तो कटे, कोई चिंता वाली बात नहीं है। I appreciate that. Raju ji आपके पास आऊंगा, बट अशोक वानखेड़े, अगर वापस हम लौट के यूपी की तरफ चलते हैं, और यूपी में तो आम आदमी पार्टी में चुनाव लड़ी लेकिन उसका कहीं कोई निशान दिखाई नहीं पड़ता। ये जो प्रधानमंत्री की तरफ से जो स्टेटमेंट आया है कि भाई साइकिल पे तो बम और आप उसका समाजवादी पार्टी से रिलेशनशिप, ये क्या दर्शाता है? और यही बात पंजाब में भी कमोबेश दिखाई पड़ रही है। कुमार विश्वास कुछ और आतंकवाद की डर दिखाते हैं, प्राइम मिनिस्टर उस उस उस, उस भाषण को ले लेते हैं, राहुल गांधी उससे बात करते हैं। ये अचानक आतंकवाद, समाजवादी पार्टी, आम आदमी पार्टी, हो क्या रहा है दरअसल?
नहीं, देखिए, आपके पास बताने के लिए कुछ नहीं उत्तर प्रदेश में। डबल इंजन की सरकार, डबल आपको अचीवमेंट्स बतानी थी, वो सब <clears throat> फेल है। आप भाषण में बोलते हो, लोग हंसते क्योंकि आपको मालूम है लोगों को हुआ नहीं है। तो आप इसको इसको ये प्रधानमंत्री जी को मालूम था कि उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा है, उनको मालूम था गड्ढा है, तो उन्होंने 15 अगस्त के भाषण से इस बात की शुरुआत की थी कि 14 अगस्त को जो लोग मर के आए थे, कट के आए थे पाकिस्तान से, उनके लिए भी अपने को कुछ याद रखना पड़ेगा। मैंने पहला प्रधानमंत्री देखा जो पुराने ऐसे इतिहास को, जख्मों को याद रखना चाहता है जिस जख्मों से फिर से समाज में विघटन हो सकता है। वहां से शुरुआत हुई थी। मैंने तब भी कहा था कि ये यूपी को लेके है। उसके बाद प्रधानमंत्री तमाम बात देखिए, हिजाब कांड से लेके कब्रिस्तान से लेके कार सेवक पे गोलियां चली, जिन्ना का बयान, अखिलेश ने एक सिंपल सा सवाल का जवाब दिया, चाइना का इन्वेस्टमेंट इंडिया में ज्यादा हो रहा है, आपको क्या लगता है? उनने कहा कि चाइना नंबर वन दुश्मन है अपना, उनको तो बिल्कुल ये इन्वेस्टमेंट के आपको ये करना चाहिए। इन्होंने कहा, उसने कहा चाइना नंबर वन दुश्मन है, इसका अर्थ पाकिस्तान अपना दोस्त है। देखिए पाकिस्तान को दोस्त बोलता है, यहां तक आ गए। अब ये साइकिल वाला तो ऐसा बयान है, मुझे इससे ज्यादा हास्यास्पद बयान हो नहीं सकता। और तबार लगातार नरेंद्र मोदी जी साइकिल पे कैसे गुजरात में घूमते थे, पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ने पे, वो लगातार फोटोग्राफ्स और वीडियो आ रहे मार्केट।
सवाल यह है, ये बौखलाहट है आशुतोष जी, जब आपके पास कुछ बचता नहीं और आपको किसी भी हालत में हिंदू मुसलमान करना जरूरी है, जब तक आज अस्सी, अस्सी, ट्वेंटी, ट्वेंटी, एटी नहीं करते, बीस अस्सी नहीं करते, तब तक आपकी नैया पार नहीं होती। तो ये बीस अस्सी आखिरी चरण तक करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि और इनके पास तर्कश में कोई तीर नहीं है और ये हो नहीं पा रहा है। पहला चरण, दूसरा चरण, तीसरा चरण फेल हो गया। आने वाले चरणों में भी आप देखिए ये फेल होता हुआ नजर आएगा। अभी ये नहीं बता रहे कि हम मथुरा करेंगे, अभी ये नहीं बता रहे कि हमने मंदिर बनाया, मंदिर मथुरा सब सब पीछे रह गया, विकास पीछे रह गया। अब सिर्फ बार बार ये रह गया कि इनको आतंकियों से जोड़ो। कल कोई संतोष नाम के लड़के ने किसी पे गोली चलाई तो कहेगा देखो संतोष में स है, ये समाजवादी पार्टी का स है, ये सपा का स है, ये समाजवादी पार्टी का आदमी है। यहां तक अब वो गोलियां भी चल गई ओवैसी के ऊपर, ओवैसी इतने बड़े नेता मुसलमानों के, गोलियां चली, एक मुसलमान ने मुंह से आवाज नहीं निकाली, वो भी नहीं हो पा रहा है। क्योंकि इस बार लोग इस बात को समझ गए हैं कि अब अपने एजेंडे पे काम करना है, अपने एजेंडे पे वोट करना है, इनके एजेंडे पे जाके नहीं खेलना है। इस वजह से तकलीफ हो रही, इसलिए बौखलाहट है।
ठीक है विजय जी, हाँ,
लेकिन लेकिन जो आपने एक बात और कही पंजाब की, एक मिनट लूंगा, जो वक्तव्य जो वक्तव्य उसने किया अपने कुमार विश्वास ने, और जो वक्तव्य प्रधानमंत्री ने किया, इसमें जमीन आसमान का फर्क।
हाँ, बिल्कुल
प्रधानमंत्री का वक्तव्य ये वो वक्तव्य है जैसी आठवले की कविता है लोकसभा में, ट को ट, प को प, साइकिल को साइकिल जोड़ दिया। लेकिन कुमार विश्वास का कहना और उस पर बने रहना और बार बार चैलेंज देना, ये कहीं ना कहीं पार्टी को बुरी तरह से डैमेज कर चुका है। पंजाब में डैमेज किया, इसलिए बहुत भागा दौड़ी चल रही है। पंजाब में सबसे ज्यादा जो इंपैक्ट था इनका वो मालवा में था। मालवा में सभी लोग अपना अपना शेयर लेने पहुंच गए हैं। और आखिर में ये जो डेरा सच्चा सौदा का जो सौदा हुआ, और उसके तहत जब उसने कहा कि तराजू और कमल को वोट दो, ये वोटर वही है जो ट्रेडिशनल जो वोट बैंक जिसको समझता है अरविंद केजरीवाल, ये वोट शिफ्ट हो जाता है। बाकी अजय भाई को पता है कि कैसा डेरा सच्चा सौदा के खिलाफ अकाली थे, मेजर लड़ाई डेरा की और अकाली की थी। अब डेरा अकाली के मतलब कितना खिचड़ी पक रही है, इतने खिचड़ी में मैं ये नहीं कहता कि सरकार बन रही है कांग्रेस की, लेकिन सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस होगी, ये बात निर्विवाद रूप से दिखता है, माझा में दिखता है, दोआब में दिखता है।
ठीक है।
और जो खिचड़ी पक रही है, जो खिचड़ी हो गई है, पूरी भेल बन गई है मालवा में, उसमें यदि सीटें ले ली तो ये सीटें उनके पास जाएगी। अमरिंदर सिंह का, अमरिंदर की पार्टी का हश्र केशुभाई पटेल के पार्टी के हश्र जैसा होगा जब गुजरात में उन्होंने पार्टी लॉन्च की।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।